बिना लहसुन प्याज और बिना गैस जलाए बनने वाली ये चटनी बहुत ही ज़्यादा यमी होती है। बर्गर, इडली, डोसा, मोमोज़, पूड़ी, पकौड़ी या पराठे सबके साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगती है। तो चलिए चलते हैं और इसे बनाते हैं। सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट से बनने वाली ये चटनी इतनी ज़्यादा मज़ेदार होती है ना कि आपको यकीन नहीं होगा। तो यहाँ पे तीन भरवा मिर्चा लिया है, साथ के साथ तीन मिर्चा लिया है लाल वाला। आप चाहें तो हरा मिर्चा भी ले सकते हैं। अब आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें चीनी डाल लेंगे। जैसे कि अचार हमारा अगर ज़्यादा खट्टा होगा तो चीनी थोड़ा ज़्यादा डालेंगे और अचार अगर हमारा कम खट्टा होगा तो चीनी अपने अकॉर्डिंग आप कम या ज़्यादा कर लेंगे। ज़रा सा पानी डाला है मैंने यहाँ पे और इसको पीस लिया है। बिल्कुल भी दरदरापन नहीं होना चाहिए। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इसमें आप भरवा मिर्चा की जगह आम का अचार भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे हमारी मज़ेदार सी खट्टी मीठी सी चटनी बनके रेडी हो गई है। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी तो लाइक share comment ज़रूर करिएगा।